हेलो साथ योरू नमस्ते मा आरवी पुन आज़ो मत भाहर को माज में योटा अलिकती फरक भिशेली ये राये कुछू आज़ो मत भाहर को माज में योटी महिला को एस तो काहली लागदो कथा शियर गर्न गई राये कुछू जयसलाई सुने पचे माला बिश्वास चा कि तपाई रूभी भीत्रपनी योटा साहासको लहर दहँड़ई नेचा तपाई को सरीर मा करेंटक पर वहा ओंगेछा रदपाई पनी आफने जिवन मा कही न कही गर्ने अठोट गर्नूने चा सत्योरू सभी मांचे को जिवनमा संगरशर समस्या निरांतर चलि नरा आन्च फरक एतिमात्र हो कि कोई मांचे संगरश को बलमा स्षी खर्चूमना सफल होँँच तकोई मांचे समस्या को गाड़ी हार खायेर भीवस्तमा जिवना बाद्धियंच तर आजड़ा को कथा सुनी सके पची, यो पक्का छे कि तपाई को जीवन मा चाहे जत्तीने ठुले समस्य आवस, तर तपाई हार खानुने चाहे ना, किनिके आज़ा जसको कथा मा तपाईला सुनाओना गई रहे काछू, उहां को जीवन मा जुन घटना घटियो, तेस्तो घ भाटना जसले मान्चलाई सडक मा भसे रा भीग मागने लायक को पनी छोड़ देना साथेरू अब धिला नगरीके नमा कता धर्फ लांचु तिसेले ध्यान दियेर सुरुबाट अंत सम्मा सुन्नुवाला रा कता संग संगे आफिलाई जोड़ने कोशिश्पनी गर्नुवाला युकता हो भारत को उत्तर पर्देश को यवटा जिल्ला अंबेडकर नगरमा अवस्थित पांडा टोला गाउं को यवटा सानुगरमा बसने अरुनिमा सिन्हा को अरुनिमा सिन्हा को जन्मत सन उन्नाइस से अठासी मा भाये को दियो उनी साने बाटा एकदमे टैलेंट थेन बच्चे बाटा उनलाई वलीवल मा निक्के रोचे दियो एरा पढ़ाई मा बनी उनी अब्बल थेन उनले समाच सास्तर मा इसनात कोत्तर रा कानून मा डिगरी हासिल गरी सगे पचे आफनो रोची को खेल वलीवललाई निरंदर ता दिना धालें बिस्तारे उनको महनत र लगन ले उनलाई राष्टी इस्तर को खिलाडी को रूप मा चिनाउन धालें तरह भनेंचे कि मान चेले यवटा को र सुच्छा र जिन्दिगी ले तिसलाई आरके रूप मा दिने गर्छा अरुनिमा सिन्हा को जीवन मा पनी तेही भयो खेलको माध्यमबाट आफनो देश को लागी केही गरने उनको सपना अचानक घटे के उटा घटना ले तहस नहस पारी दियो घटना हो 11 अप्रिल 2011 को तियो राधोनी पदमावत एक्सप्रेस को ट्रेन मा चडेर लखनो बाटा न्यू दिल्ली तरप जाने धीन तरह जब ट्रेन बरेली बनने ठाउमा पोग्यो अचानक त्याहा कहे लुटे रहाव ले ट्रेन मा लूट पात गर्ने शुरू करे तेही करम मा उनलाए पनि लूटना खोजियो तरह उनले आफले सके कुई पर्तिकार गर्न धालिन कहे बेर को कोशिस पचि पनि लूटना सफल ना भाई पचि तिर लाए गवाता और भाईरा भाली थिए। नहीं बेला है और फूर मतल फूमेट वन्हें महशूस और भाई हो थिए। आखिर के भये खोवने ठम्यावना सकी रहे को थिये ना एक चिन पची जब अली कती होशली काम गाना थालियो तब अनी दुई हाथ को सहरा लिये रा उटना खोजिन बल्ला पथा भयो उनको तदुवे खुट्टा आरको टेरन को मनी परे रा तब खुट्टा दुई टुकुरा मा भाची एक रहे जा रारको खुट्टा बाटा हड्टी औरु बाहिरे निसकिये का थिये खुट्टा बाटा रगत को भेल बगी रहे क थियो मदद को लागी उने चिल्लाउन थालिन, कराउन थालिन तब रात को समय भाचे को ले मदद को लागी कोई पनी मांची अरू त्याहां थिये नान उनी चिल्लाई रहे अनी तेही ट्रेन को दुईटा ट्रेक को बीच मा पल्टी रहे जब जब ट्रेन नाओ थियो तब जमीन मा वाईवरेट भएको जमीन हल्ली एको उनलाई माउसो सुन्तियो इस दिर कही बेर पची उन्हीं बेहोस भईन साथियरो यदी यो कथा हो भनेर तपाले सुची रखनो भईगो छाबने मभनना चांचू यो तयोटा घाटना मात्र हो किनिकी असली कदाता अवसरो नहीं जा आरको देन जब उनलाई होस आयो तब उनले आफलाई होस्पिटल को बेड मा थी पाएन त्यो होस्पिटल थियो नियु दिल्ली को A.I.I.M.S. होस्पिटल जहां उनले चार महीना बेड मा बिताएन किने की उनी राष्टे इश्टर को ख्यलाडी थी तिसे ले मीडिया मा अनेक परकर का नियूस ओरू बन न धाले कुने नियूस मा आयो और निमा संग ट्रेन को टिकेट थी तिसे ले ट्रेन बाटा हाम भले कसले लिखे और इन्यमा आफनों जिन्दी की देखी हार खायरा सुशाइट गर न गई को थी अनेक परगर का नियूज जरूबा न धाले जसको खंडन गर्दा गर्दा उनको घर परिवार पनी ठाक न लागी सके का थी तिति बिला हस्पिटल को बैड मा पल्टी रहे का अवास थामाई उनले निर्ने गरिन की मा बोले रहे न कही गर्यरा जवाव दिने चू रहे सोचें की सजीलो है न जिन्दीगी को सबी बंदा गारो काम माती मा विजे हचिल करने चू तब उनले सगर माता चड़ निर्ने गरिन तबाई सोचनुस जसको सरिर मा खोटाने चैना उचले सगर माता चड़ने आट रहे मत कसरी गर्न सक्ष ओ एसेलाई भनेंचा अठोट एसेलाई भनेंचा तिर्द संकल्प निर्ने तब उनले गरिन तरह सोचनुर गर्नों मा जमी नाकास को फरक होंचा उनको यो निर्ने सुनी सके पची अज़े धेरी नियोजरु बनना धाले कतिली उनले पागल बने कतिली बने असंभव चीज माथे जोड़ना करा बने रबने तरह उनको अडान र अठोट अज़े बलियों दे थियो जब उनी हस्पिटल बड़ा डिस्चार्ज भएन तिसपची उनी घर गयनान सिधे मेडम बचिंदरी परलाई भटना पोगे जसले सन उन्नाइस्चे चोरासी मा सगरमाता को सफल आरवन गरिगी थियन जब बचिंदरी मेडम ले उनको कथा सुनें रो उनको त्यों हिम्मत लाई देखिन तिसपची उनले आखाबरी आसुल्याउंदे भणें कि एस तो हालत मा पनी तिमिले सगरमाता चड़ने निर्ने करेऊ एसको मतलब एसको मतलब तिमिले आफो भित्रतर सगरमाता चड़ी सगेऊ अब तो दुनिया लाई चड़ेको मिती मात्तर थाहोना भागी चा तिस पची उनको ट्रेनिंग सुरू भयो तरह जुन दूरी नर्मर मान चेले दोई मिनेट मा पुरागर थे उनलाई तियो दूरी पुरागर नको लागी तीन-तीन घंटा लागने करतियो किनिके उनको दाहिने खुटागो हड़ी पनी जोड़ियेको थिये न रभीतरा रोड थियो देवरे खुटामा आडिव शियल यानि नकली खुटा हलियेको थियो जस्मा अलिकती जोर पाड़दा बित्ते कई रगताउने गरतियो परपनी उल्ले हिम्ब थारे नन निरंतर तियो दुखाईलाई सहंदे अगाड़ी पड़ी रहीन रांद तेव खुटामा टूटे को हड़ी ररड रार को नकली खुटाको साहरामा सगरमा था चड़ना निसकीएन एक अपरिल दुयाजार तेरमा उनले सगरमा था चड़ना शुरू करीन बीज मा अनेक भाधा आये तिसमा थियो उनको थियो खुटारा माइनस साथी डिगरी को चीसो मोसम पिड़ा को सीमा थिये न किनेकि युटा खुटामा रड रार को खुटा नकली थियो जशले करता उनलाई एक्दमे गाहर बई रएक थियो तर बनेंच जहां इच्छाच तिहां उपाय बनेंच उनले जशोतो स्वाफलाई सम्हाल दया गाडी पड़िन रो फाइनली 13 दिन पची 21 में 2013 मा उनले पुरे दुनिया को अगाडी युटा इतिहास कोर दोई सगरमा थको चुचुरू मा पुगिराई छाडी सथिरो युथियो युटा उताहारन कि यदे मांचेले चाहियो बने के सम्हागरन सक्ष बनेर उनी बन्चेन मांचे अपांगस सरीर बाटा हेना आफन मन्र दिमाग बाटा उने गरचन बाहिरा जस्तो भय पनी येदि तपाई भित्र पनी कुने कुरालाई पाउने द्रिड्ड संकल्प छबने तपाई ले तिसले पाईरे छोड़न होंच येसको जोलन तो दाहरन होन अरुनिमा सिन्हा साथियरों मान छे के उटा सही निर्नेले उसले अमर मनाय दिन छा रह उटा गलत निर्नेले उसको नमाउन निशान मेटाय दिने सक्छ अब तपाईरों संसनों स्यदी अरुनिमा सिन्हा को ठाउमा तपाई भई देगवई के गर्नों थियो सोद्नु साफे बित्र के तपाई संगपनी तियों आहाट छा तियों सहास्ष तियों हिम्मा छा जोन अरुनिमा सिन्हा संग थियो 2011 मा उनी माथे तेस्तो घटना घटियो र 2013 दोई वर्ष को अंतराल मा उनी सगर माथा को चुचुरो माथे इन कसरी योकुने जादू है ना आफिलाई सोदनू सेक्षुटी सद्युरू अमरो जीवन मा एती टुलो घटना घटेको छैना और इनिमा को जस्तो अपांगता हमी संग छैना आमरो हाथ खोटा सबल चन कि हमी पनी मरनू भन्दा गाडी कही गरना सक्देनों उता पक कही पनी गरना सक्छों बस एक चोटी आफनो अंतरा आत्मा मा जहां के रा कही गरने अठोट करनूस तपाई को लक्षे तपाई को हाथ मा आउने चा उड़ भनाई चैन दिमा मंजिले मिल ही जाएगी भड़कते होए ही सही गुम्राहत वो है जो घर से निकलते ही नही साथ हीरो आसागर छो यह काता सुनी सके बची तपाईरुको सोच मा तपाईरुको जीवन मा कही ने कही परिवर्त ना आउस किनिके हामिसांगा जो जीवन छा तेव एक चोटी को लागी मात रहो एसला घर नफालनूस यह वीडियो हैरी सके बची मन परियो भने लाइक शेर रा कॉमेंट करनो न भुलन होला रह अरुनिमास से नहागो आफनो स्टोरी आफेले सुनाई रहेक वीडियो को लिंक माले तला दीएको चुँ तो हैर नो होला तिसलिए तो पहलाई अजे हिम्मत थपी दिनेशा धन्यवाद